Hello everyone, welcome to our YouTube channel. And आज की वीडियो में हम पढ़ रहे हैं Organ Transplant के बारे में, जो कि रिलेटेड है डोनर और कैडेवर ट्रांसप्लांट से। ये एक रिक्वेस्टेड टॉपिक है। अगर आप अपना टॉपिक रिक्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप कमेंट करके अपने टॉपिक्स रिक्वेस्ट कर सकते हैं। अपकमिंग वीडियोस में हम उन पे ज़रूर वीडियोस बनाएंगे। सो, आज की वीडियो में हमें पढ़ना है Organ Transplant के बारे में। सो, सबसे पहले ये समझो कि ऑर्गन डोनेशन क्या होता है। सबको ऑलरेडी पता होगा कि what is donation of organ, but still simply हम एक बार देख लेते हैं कि ऑर्गन डोनेशन क्या होता है। सो ऑर्गन डोनेशन एक तरीके का प्रोसेस है जिसमें कोई भी इंडिविजुअल एक या एक से ज़्यादा ऑर्गन्स डोनेट कर रहा है, ठीक है। ये दो तरीके से हो सकता है, या तो कोई ज़िंदा इंसान ऑर्गन डोनेट कर रहा है, या फिर अगर किसी इंसान की डेथ हो गई है उसके बाद फिर ऑर्गन्स क्या करे जा रहे हैं, डोनेट करे जा रहे हैं, ठीक है। ट्रांसप्लांटेशन के लिए ही ये डोनेशंस किए जाते हैं जिसको ज़रूरत है। अगर किसी बीमारी की वजह से, किसी डिजीज़ की वजह से या ऑर्गन फेलियर की वजह से अगर किसी इंडिविजुअल को नए ऑर्गन्स, नए मतलब अपने ऑर्गन्स के अलावा किसी और के ऑर्गन्स की ज़रूरत पड़ती है तो वो अप्लाई करते हैं ताकि कोई डोनर मिल सके, है ना। अब ये डोनर लिविंग या डिजीज़ दोनों हो सकता है, मतलब लिविंग या फिर आफ्टर डेथ हो सकता है। सो ट्रांसप्लांटेशन के लिए ये डोनेशंस करे जाते हैं, ठीक है। ये जो एक्ट है ये क्या कर सकता है, किसी की ज़िंदगी बचा सकता है, किसी के लाइफ को इम्प्रूव कर सकता है। किसकी लाइफ को इम्प्रूव करेगा? बेसिकली जो इन ऑर्गन्स को रिसीव कर रहा है, रिसीवर्स की लाइफ को, रिसिपिएंट्स की लाइफ को, क्योंकि या तो उन्हें कोई बीमारी है या तो किसी ऑर्गन फेलियर की वजह से उनकी लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन को रिवर्स किया जा सकता है Organ Transplant की वजह से, है ना। लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशंस में ही या सीवियर डिसेबिलिटीज़ के केसेस में ही ट्रांसप्लांटेशन किए जाते हैं, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा सीरियस और सेंसिटिव प्रोसेसेस होते हैं, ठीक है। ऑर्गन डोनेशन के बारे में हमने जान लिया। अब इंडिया में अगर हम ऑर्गन डोनेशन की बात करें तो ये जो ऑर्गन डोनेशन का जो पूरा का पूरा प्रोसेस है, जो सिस्टम है, वो लीगली भी गवर्न होता है। So in India organ transplantation is govern by the Transplantation of Human Organs and Tissue Act 1994। मतलब 1994 में ये एक्ट इनैक्ट हुआ था और इस एक्ट का नाम क्या है? Transplantation of Human Organs and Tissues Act 1994, जो आपको ये बताता है कि क्या लीगल बाउंड्रीज हैं, क्या आउटलाइंस है, क्या इथिकल फ्रेमवर्क होने वाला है दोनों ही सिचुएशन में, चाहे वो लिविंग या फिर कैडेवरिक ऑर्गन डोनेशन की सिचुएशन रहे। मतलब अगर कोई जिंदा है और वो ऑर्गन डोनेट कर रहा है या फिर किसी की डेथ हो गई और वो ऑर्गन डोनेट कर रहा है, ठीक है। अब ये जो Organ Transplant issues है वो दो कैटेगरीज में हम इसको कैटेगराइज कर रहे हैं, है ना, डिवाइड कर रहे हैं। पहला तो है लिविंग डोनर्स, दूसरा है Cadaveric Donors. तो सबसे पहले हम देखेंगे लिविंग डोनर्स के केस में। सो सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है कंसेंट। अब ये जो एक्ट है it mandates that living donors must give informed consent freely and voluntarily. मतलब अगर मैं कोई अपना ऑर्गन डोनेट करना चाहती हूँ तो मुझे सबसे पहले ये कंसेंट देना पड़ेगा कि हाँ, मुझ पे कोई प्रेशर नहीं है, मैं अपने पूरे होशो हवास में अपना ऑर्गन डोनेट करना चाहती हूँ। एक्स वाई जी पर्सन को कोई प्रेशर नहीं है, कोई बाउंडेशन नहीं है, मैं अपनी खुद की मर्ज़ी से, अपनी फ्री will say अपने ऑर्गन्स को डोनेट कर रही हूँ। अब ये कंसेंट देने के बाद एक पूरा का पूरा डिटेल्ड मेडिकल और साइकोलॉजिकल इवैल्यूएशन किया जाता है कि कहीं सच में मैं किसी प्रेशर में या किसी के डर की वजह से तो ऑर्गन डोनेट नहीं कर रही हूँ। तो मेडिकल चेकअप होगा, साइकोलॉजिकल चेकअप होगा, साइकोलॉजिकल एवोल्यूशन होगा। Okay, now relation to recipient, ये भी देखा जाता है कि मैं जिसे भी डोनेट करना चाह रही हूँ मेरा ऑर्गन, क्या वो मेरा रिलेटिव है, क्या रिलेशन है। Now for living donations the donor must typically be a close relative of the recipient. If the donor is not a relative, the donation must be approved by an authorization committee that ensures no financial and other factors are involved. ठीक है, सबसे पहला पॉइंट ये होना चाहिए कि मैं अपने किसी क्लोज रिलेटिव को अपने ऑर्गन्स डोनेट कर रही हूँ। यूजुअली ऐसा होता है कि, अ, आप अपने घर वालों को ही, अपने भाई बहनों को या अपने मदर को, फादर को ऑर्गन्स या टिश्यूज़ डोनेट करते हो मोस्ट ऑफ द केसेस। अगर लिविंग डोनेशंस हो रहे हैं, लिविंग ऑर्गन ट्रांस, लिविंग पर्सन से ऑर्गन ट्रांसप्लांट की प्रोसेस हो रही है, तो most of the time, majority of the time ये उनके रिलेटिव्स ही होते हैं। पर अगर कोई रिलेटिव नहीं है तो ये चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि कोई प्रेशर तो नहीं है। जो ऑथराइजेशन कमेटी है वो ये इंश्योर करती है कि कहीं मुझे कोई बहुत ज़्यादा पैसे तो नहीं दे रहा। फॉर एग्जांपल, मुझे पैसों की ज़रूरत है, मैं बहुत, अ, परेशान हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा पैसों की ज़रूरत है, एंड कहीं उन पैसों के बेनिफिट की वजह से मैं अपना कोई ऑर्गन बेच तो नहीं रही हूँ, है ना। सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ पे यही पॉइंट बनता है, क्योंकि ये यूजुअली होता है पैसों के लालच की वजह से यूजुअली लोग अपने ऑर्गन्स डोनेट करना चाहते हैं। ओके, सो ये भी चेक किया जाता है। So relation to the recipient या फिर क्या रीज़न है कि कोई लिविंग पर्सन अपने ऑर्गन्स डोनेट कर रहा है। नेक्स्ट है compensation. The act prohibits any form of financial compensation for living donors beyond reimbursement of medical expenses. Commercial dealings और sales of organs are strictly illegal. किसी भी तरीके का पैसों का लेन देन नहीं होना चाहिए, किसी भी तरीके का कोई कंपनसेशन नहीं प्रोवाइड करना चाहिए कोई लिविंग डोनर को, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ रीइंबर्समेंट हो सकता है। फॉर एग्जांपल, अगर मैं कुछ, अ, ऑर्गन डोनेट कर रही हूँ अपने और मेरे कोई मेडिकल बिल्स हैं, तो रिसिपिएंट जो है, जो ऑर्गन्स रिसीव कर रहा है, वो मेडिकल बिल्स पे कर सकता है, लेकिन मुझे कोई, अम, फाइनेंशियल गेन नहीं होना चाहिए, कोई फाइनेंशियल कंपनसेशन नहीं होना चाहिए। किसी भी तरीके का कमर्शियल डीलिंग सेल्स ऑर्गन्स का स्ट्रिक्टली इलीगल है, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट रूल्स हैं हमारे देश में इसके लिए। नेक्स्ट है Cadaveric Donors. Cadaveric Donors मतलब कोई डेड बॉडी है, सो एक पर्टिकुलर टाइम फ्रेम होता है जिस बीच में अगर किसी डेथ, डेड पर्सन से हम आफ्टर डेथ किसी डेड पर्सन से हम ऑर्गन्स रिमूव कर लेते हैं तो हम वो क्या कर सकते हैं, ट्रांसप्लांट कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए मैं कोई सेपरेट वीडियो बना दूंगी अगर आपको ये जानना है कि क्या टाइम फ्रेम होता है, कितने कितने आवर्स या कितने मिनट्स का टाइम फ्रेम होता है कि हम कौन-कौन से ऑर्गन्स डेड पर्सन से रिमूव करके ट्रांसप्लांट करने के लिए प्रोसीड कर सकते हैं, उसे प्रिजर्व कर सकते हैं, ठीक है। सो नेक्स्ट है cadaveric donors. Consent and authorisation यहाँ पे भी ज़रूरी होता है। Cadaveric Donors के केस में जो लॉ की रिक्वायरमेंट होती है वो डिजीज्ड पर्सन की फैमिली या सो बेसिकली या तो उनके फैमिली मेम्बर या फिर जो उनके, अम, लीगल रिस्पॉन्सिबल पर्सन होते हैं वो इस चीज़ का कंसेंट दे सकते हैं। If the deceased had registered their consent for organ donation while alive, it must be honoured. So कई लोग क्या करते हैं, पहले ही इस चीज़ को मेंशन कर देते हैं कि भाई उनको पता होता है कि हो सकता है कि हमारी डेथ हो जाए और डेथ के बाद हम, हम ऑर्गन डोनेट करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं ही अभी चाहूँ कि मैं, मेरी अगर डेथ हो जाती है तो मैं ऑर्गन डोनेट करना चाहती हूँ, मैं किसी की मदद करना चाहती हूँ, तो मैं अभी ही ऑर्गन डोनेट कर सकती हूँ कि मेरे डेथ के बाद आप मेरे ऑर्गन्स ले लेना और जिसको भी ज़रूरत हो और जिसकी भी बॉडी रिसीव करे मेरे ऑर्गन्स को उनको दे देना। तो इस तरीके के भी केसेस होते हैं कि जो पर्सन जिनकी डेथ हुई है वो पहले ही अपना कंसेंट दे चुके होते हैं और अगर कंसेंट नहीं दिया है तो उनके फैमिली मेम्बर्स कंसेंट दे सकते हैं, ऑथराइजेशन दे सकते हैं। Now, organ removal. The Act stipulates that organs can only be removed from a diseased person in a hospital that has been authorized for such procedures. अब ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि ठीक है, बहुत अच्छी बात है अगर वो पर्सन ऑर्गन डोनेट करना चाह रहा है या उसके फैमिली मेम्बर्स उनके ऑर्गन डोनेट करना चाह रहे हैं, तो ये जो प्रोसीजर है वो सिर्फ और सिर्फ उन्हीं ही हॉस्पिटल में प्रोसेस किया जाएगा जो ऑथराइज्ड हैं इन सब चीज़ों के लिए, ठीक है। किसी भी रैंडम हॉस्पिटल में ये प्रोसेसेस नहीं होते। The process must follow strict medical and ethical guidelines to ensure that the organs are viable and ethically obtained. तो ये जो प्रोसेस है वो स्ट्रिक्ट मेडिकल और एथिकल गाइडलाइंस के अंडर ही प्रोसेस करी जाती हैं ताकि ये इंश्योर किया जा सके कि भाई ये जो ऑर्गन्स है वो एथिकली ऑब्टेन्ड है और वायबल है। अब ऑर्गन प्रिजर्वेशन की ज़रूरत पड़ती है। Now methods of preservation of organs are regulated to ensure that they remain viable for transplantation. अब ज़रूरी नहीं है, अब किसी पर्सन की डेथ हो गई तो मैंने बताया कि एक हमारे पास पर्टिकुलर टाइम विंडो होती है, टाइम फ्रेम होती है, जिसके बीच में ही हमें ऑर्गन्स क्या करने होते हैं, रिमूव करने होते हैं और उसे प्रिजर्व करना होता है। ऐसा तो है नहीं कि भाई अगर किसी पर्सन की डेथ हो गई आप उसे हॉस्पिटल लेके आते हो, आपने ऑर्गन्स रिमूव कर लियो और आपके पास पेशेंट ऑलरेडी रेडी है ट्रांसप्लांटेशन के लिए और आप तुरंत ही तुरंत ट्रांसप्लांट कर रहे हो। ऐसा सिर्फ मूवीज़ में होता है। आपने मीम्स में देखा होगा कि डायरेक्ट हार्ट जो है उड़ के गया और वो पेशेंट के दिल में जाके लग गया और सारे फंक्शन करने लगे। बड़ा ही एक फ़नी मीम याद आ गया मुझे इस इस टॉपिक को डिस्कस करते हुए। I hope आपने भी देखा होगा ऐसे सेंसलेस से मीम्स, बट फ़नी ज़रूर होते हैं ये, ठीक है। सो, मैं क्या कह रही थी कि हमें प्रिजर्वेशन की ज़रूरत होती है, है ना। सो प्रिजर्वेशन का जो प्रोसेस होता है वो भी हमें प्रोसेस को फॉलो करना ज़रूरी होता है एंड इसकी भी गाइडलाइंस होती हैं जो हम फॉलो करते हैं, ठीक है। अब हम देखेंगे Cadaveric Donors के केस में। Cadaveric donor is really very important और स्पेसिफिकली जो जिसने भी ये टॉपिक रिक्वेस्ट करा है उसने Cadaveric Donors के लिए ही रिक्वेस्ट करा था। देखो Cadaveric Donors के केस में पहला पॉइंट हम रखते हैं डेफिनेशन एंड प्रोसेस कि Cadaveric डोनर क्या होता है। सबसे पहले तो समझो Cadaveric डोनर वो डोनर होता है जिसकी डेथ हो चुकी है, ठीक है। या तो उसकी फैमिली ने डोनेट करे हैं ट्रांसप्लांटेशन के लिए उसके ऑर्गन्स, या उसने खुद ने करे हैं। This typically involves individuals who have been declared brain dead or have suffered cardiac death but the meet the but but meet the criteria for organ donation, ठीक है। ऐसा भी सिचुएशन हो सकता है कि वो पर्सन ब्रेन डेड है या फिर कार्डियक अरेस्ट आया है, हार्ट अटैक आया है और वो अभी ऑर्गन डोनेशन के क्राइटेरिया पे फॉल करते हैं, तो उनका जो ऑर्गन है वो डोनेट कर दिया जाता है। ना डिक्लेरेशन ऑफ डेथ क्या होता है? Before organs can be harvested a person must be declared dead by qualified medical professionals. For organ donation the death must be confirmed as per the criteria laid out by medical and legal standards. So cadaveric donors के केस में ऑर्गन्स रिमूव करने से पहले ये डिक्लेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जो पर्सन है उसकी डेथ हो चुकी है एंड उसकी डेथ होने की वजह से ही आप ऑर्गन्स क्या कर रहे हो, अक्वायर कर रहे हो, क्योंकि वो ऑर्गन डोनेट कर चुका है या उसकी फैमिली ऑर्गन डोनेट कर चुकी है। So declaration of death is really very important, वो मेडिकल प्रोफेशनल्स ही करते हैं। Next we have consent and authorization. So consent and authorization मैंने अभी जस्ट, जस्ट ही डिस्कस किया है कि ये जो कंसेंट एंड ऑथराइजेशन है ये स्ट्रिक्टली लीगली बाउंड है। Transplantation of human and organ act 1994 के अंदर आता है। इसके लिए रजिस्ट्रेशन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर पर्स, जो पर्सन जिसकी डेथ हुई अगर उसने प्रीवियसली रजिस्टर किया हुआ है तो वो बहुत अच्छी बात है, फैमिली भी कर सकती है। एंड ऑथराइजेशन कमेटी चेक करती है कि किसी भी तरीके का कोई घपला तो नहीं है इसमें या पैसों के लालच की वजह से तो ऐसा नहीं किया जा रहा है, एंड then फिर डोनेशन की प्रोसेस कंप्लीट होती है। थर्ड है लीगल और एथिकल गाइडलाइंस। जो हमारा लीगल फ्रेम है वर्क है, उस फ्रेमवर्क को हमें स्ट्रिक्टली फॉलो करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और इस लीगल फ्रेमवर्क में सारी चीज़ें हमें प्रोसीजर्स दिए हुए हैं कि किस तरीके से प्रोक्योरमेंट होगा ऑर्गन्स का, प्रिजर्वेशन किस तरीके से होगा और ट्रांसप्लांटेशन कौन से लीगल क्राइटेरिया में होना चाहिए। Now ethical standard, जो लॉ है हमारा वो ये इंश्योर करता है कि जो ऑर्गन्स रिमूव करे गए हैं वो इथिकली करेक्ट वे से रिमूव करे गए हों। फैमिली जो है उस डिसीज पर्सन की उनके उनके नज़र में ही होना चाहिए, मतलब उनकी इंफॉर्मेशन में होना चाहिए। और स्ट्रिक्ट प्रोटोकॉल्स जो कि हमारे लीगल सिस्टम ने हमें बताए हैं वो हमें प्रोसेस फॉलो करना पड़ेगा ट्रांसपेरेंसी को मेंटेन करने के लिए। Next we have next we have organ preservation and harvesting. जो हॉस्पिटल ऑथराइजेशन है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ऑर्गन्स को हार्वेस्ट प्रॉपरली करे और प्रिजर्व करे, सच जो भी जो भी ये सारी चीज़ें प्रोसेसेस हैं उनको प्रॉपर गाइडलाइंस को फॉलो करके किया जाए। अभी जो हॉस्पिटल्स हैं वो स्पेसिफिक हॉस्पिटल्स होते हैं जिनको ये अथॉरिटी मिली हुई होती है कि वो प्रोक्योर कर सकते हैं ऑर्गन्स को और प्रिजर्व कर सकते हैं। सारे के सारे जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस होते हैं या जो गवर्नमेंट मेडिकल हॉस्पिटल्स होते हैं, कॉलेजेस और हॉस्पिटल्स यूजुअली साथ में ही होते हैं, तो वहाँ पे ये सारे प्रोसेसेस किए जाते हैं। Now preservation techniques, ठीक है, जो प्रिजर्वेशन टेक्निक है डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स के केसेस में डिफरेंट होता है, ठीक है, इसकी भी एक अलग गाइडलाइन होती है। आने वाले लेक्चर्स में हम कोशिश करेंगे कि वो भी हम डिस्कस कर लें, ठीक है। Once the decision for organ donation is made, the organs are preserved using advanced techniques to maintain their viability until, until transplantation. Now this involves cooling and storing the organ in a specialized preservation solution. ठीक है, अब ये कोई यूनिवर्सल सोल्यूशन नहीं होता कि एक सोल्यूशन बना लिया उसमें ही सारे ऑर्गन्स को प्रिजर्व करे जा रहे हो। Different different organ needs to be preserved differently in a different environment, उसकी सबकी गाइडलाइन अलग होती है। Last, allocation of organs. Now fair distribution की रिक्वायरमेंट होती है कि किसको कौन से ऑर्गन्स आप ट्रांसप्लांट करोगे। The allocation of cadaveric organs is managed by a central or regional transplant registry that ensures a fair distribution based on medical urgency, compatibility and other criteria. So ऐसा भी ज़रूरी नहीं है कि ऑर्गन्स किसी को भी सूट कर जाते हैं, उसका भी बहुत बहुत ही क्रिटिकल क्राइटेरिया होता है कि डोनर जो डोनेट कर रहा है ऑर्गन्स रिसिपिएंट को रिसीव हो जाए, वो कम्प्लीटली उसकी बॉडी नए ऑर्गन को एक्सेप्ट कर ले, ठीक है। डिपेंड करता है कि किसको सबसे ज़्यादा अर्जेंट ऑर्गन की ज़रूरत है, तो जिसको सबसे ज़्यादा अर्जेंसी होगी, जिसकी लाइफ सबसे ज़्यादा खतरे में होगी, उनको ही प्रायोरिटी मिलेगी। Now the goal is to match the donor organ with the suitable recipients, ठीक है। सो ये एलोकेशन ऑफ ऑर्गन्स हो गया। नेक्स्ट है डॉक्यूमेंटेशन एंड रिपोर्टिंग। डॉक्यूमेंटेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, थ्रू थ्रू आउट प्रोसेस डॉक्यूमेंट करी जाती है, कंसेंट फॉर्म से लेके मेडिकल रिपोर्ट से लेके जितने भी रिकॉर्ड्स हैं डोनेशन के, ट्रांसप्लांटेशन प्रोसेस के, किस तरीके से प्रिजर्व करा गया, बेसिकली ये पूरी की पूरी डॉक्यूमेंटेशन की चेन मेंटेन करी जाती है जब तक ट्रांसप्लांटेशन कंप्लीट नहीं हो जाता। Now reporting of requirements क्या है? Hospital and transplant centre must report organ donation and transplants to regulatory authorities, ensuring compliance with legal standards and monitoring practices.
ठीक है कि भाई हमने सारे सही सही प्रोसेस को फॉलो किया है। Next we have public awareness and education. So public awareness campaign की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ऑर्गन डोनेशन एक बहुत ही अच्छी चीज़ है, इससे किसी भी ज़रूरतमंद को या जो पर्सन बहुत नीडी है उसकी मदद हो सकती है, क्योंकि अगर किसी की डेथ हो चुकी है ऑलरेडी तो अब वो ऑर्गन्स तो उसके काम आएंगे नहीं, हो सकता है कि किसी को न्यू लाइफ देने के काम आ जाए। इस वजह से ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि पब्लिक अवेयरनेस बढ़ाई जाए, लोगों को एडुकेट किया जाए कि कितनी अच्छी बात है डोनेट करना ऑर्गन्स, ताकि वो अपने फैमिली मेम्बर्स और अपने ऑर्गन्स डोनेट कर सकें। ठीक है, तो ये थी पूरी की पूरी process everyone. I hope this lecture is helpful. और ये जो पीडीएफ है आपको मिल जाएगी टेलीग्राम ग्रुप पे। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और ये पीडीएफ आप वहाँ से कम्प्लीटली ईजिली डाउनलोड कर सकते हो। I hope this video is helpful. If this is helpful, don't forget to click the like button, share this video with your friends, subscribe our channel. इससे हमें और मोटिवेशन मिलेगी to cover more important topics. If you want to request any topic, always welcome. Comment down the requested topic. Thank you so much everyone. See you guys in the next video. Bye bye.